दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं, पहले से ही हमने ये forklift का ये सब बोनट वगैरह खोल कर रख दिया है। बाद में वहाँ पावदान था तो पावदान में निकाल के मैंने यहाँ रख दिया है। दोस्तों, आज हम इसी बारे में बात करेंगे कि इसमें कितने प्रकार का ऑयल लगता है, कौन-कौन सा ऑयल लगता है, ठीक है, और उसका नंबर क्या है, ठीक है, ऑयल का नंबर होता है उसका नंबर क्या है। दोस्तों, आज हम इसी चीज़ पे बात करने वाले हैं। मेरे वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और ज़्यादा आपका समय न लेते हुए वीडियो करते हैं start. One two three. Hi and hello दोस्तों, आप सब कैसे हैं? मैं आशा करता हूं कि आप सब जहां भी कहीं होंगे स्वस्थ और मस्त होंगे। दोस्तों, मैं आता हूं पहले बैक कैमरे से, इसलिए कि मैं ऐसे दिखाऊंगा तो आपको समझ में नहीं आएगा, बैक कैमरे से दिखाऊंगा तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा, और मैं चाहता हूं कि आपको ज़्यादा समझ में आए। मुझे समझ में आया ना है, लेकिन आप लोगों को बराबर समझ में आना चाहिए। दोस्तों, मेरे वीडियो में लास्ट तक बने रहे आप। दोस्तों, सबसे पहले दिखा दूँ मैं कि ये तीन टन का forklift है, ठीक है, और इसके बारे में रिव्यू करने वाला हूँ मैं, सब कुछ बताने वाला हूँ कि क्या-क्या इसमें लगता है और कौन-कौन सा सिस्टम है इसमें। वीडियो में लास्ट तक बने रहें। दोस्तों देखिए, सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि ये इसका इंजन हो गया, ठीक है। अगर आपको कभी पता करना है कि कितने सिलेंडर का इंजन है तो दोस्तों ये इसका नोज़ल होता है, ठीक है ना, नोज़ल यानी इसमें डीजल जाता है, ठीक। तो आप इस नोज़ल को गिनिए, देखिए एक दो तीन और एक चार, ठीक है। देखिए यहाँ पे अगर आप ऐसे नहीं गिन सकते हैं तो आप जहाँ पे पाइप आता है ना वहाँ पे ऐसे देख सकते हैं, एक दो, सॉरी एक दो तीन चार, ठीक है, चार पाइप है और चारों यहाँ पे लगा हुआ है, देखिए स्टेप बाय स्टेप। दोस्तों देखिए, अब आप बात कर लेते हैं कि इसका ऑयल कहाँ से पड़ता है। ऑयल देखिए दोस्तों यहाँ से पड़ता है। इसको आप जब ओपन करेंगे तो ये यहाँ से इसका टैपिट कवर है ये, ठीक है, तो यहाँ से ऑयल पड़ता है। अब बात कर लेते हैं इसका फ़िल्टर का। तो फ़िल्टर देखिए दोस्तों यहाँ पे होता है, इसका खड़ा फ़िल्टर लगता है। बहुत सारी गाड़ियों में नीचे से फ़िल्टर लगता है, लेकिन इसमें जगह ना होने की वजह से इसमें खड़ा फ़िल्टर देता है, ठीक है। छोटा सा एक फ़िल्टर होता है, वो यहाँ पे ऑयल फ़िल्टर है, इंजन ऑयल फ़िल्टर इसको बोलते हैं। दोस्तों आप तो इसे जानते ही हैं, इसका शक्ल देख के ये हारन है, और ये सब के बारे में तो मैं बता ही चुका हूँ, क्लच ब्रेक, ठीक है, हैंड हैंड ब्रेक, ठीक है दोस्तों। और <clears throat> ये यहाँ पे एक दिखाई देता होगा आपको, ये सेल्फ है, ठीक है, इसका सेल्फ है। वहाँ पीछे रेडिएटर लगा हुआ है, पंखी वहाँ पर लगा हुआ है, ठीक है। अभी मैं चलता हूँ उस साइड में। दोस्तों देखिए मैं इस साइड में आ गया। और अब बात करेंगे हम हाइड्रोलिक टैंक के बारे में। देखिए दोस्तों यहीं पे जस्ट हाइड्रोलिक टैंक होता है और ये उसका गेज होता है। इसको जब खोलेंगे तो आप इसे ढक्कन मत समझिएगा कि ये ऊपर से कैप लगा हुआ है, नहीं, इसको आप जब घुमा के इसे खींचेंगे ना तो इसके इसी में इसके अंदर ही एक राड लगा हुआ है बड़ा सा, वो दिखाएगा कि कितना आपका आ, क्या नाम है हाइड्रोलिक ऑयल है, ठीक है, कम है या ज़्यादा है, वो दिखाएगा दोस्तों। और यहाँ से आपको दिखाता हूँ मैं, आप देखिए थोड़ा सा, ये दिखाई देता होगा ना, ये वाला जो ऑयल वगैरह गिरा हुआ है, जो पाइप गया हुआ है इसमें, इसको दोस्तों बोलते हैं हाइड्रोलिक पंप। देखिए यहाँ से सारी सिस्टमें लगी हुई हैं, यहाँ से ये मोटा पाइप गया है ना उसके अंदर, वहाँ पे ये हाइड्रोलिक पंप है। ये तो आप जानते ही होंगे डायनो में है, ये बैटरी की चार्ज करने के काम में आता है दोस्तों। और उसके बाद से मैं बात करता हूँ गियर बॉक्स जो इसका होता है वो क्लच के साथ ही होता है, ठीक है ना, क्लच के साथ ही होता है गियर बॉक्स, ऑटोमेटिक होती है ये। तो देखिए ये यहाँ से, ये देखिए नट कसा हुआ है, देख रहे हैं आप लोग, देख रहे हैं आप लोग, ये ये यहाँ से, यहाँ से ये इंजन हो गया इसका, यहाँ से आधा इसका इंजन हो गया, यहाँ से इसका क्लच और गियर बॉक्स ये है, ठीक है, यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक। दोस्तों हम बात कर लें कि इसमें ट्रांसमिशन ऑयल यानी गियर ऑयल, गियर ऑयल को ही ट्रांसमिशन ऑयल बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है। इतना तो इंग्लिश पढ़ा नहीं हूँ भाई मैं, लेकिन इतना थोड़ा बहुत कुछ मालूम है। तो गियर ऑयल और क्या नाम है ट्रांसमिशन ऑयल एक ही होता है। तो ये उसका गेज है, देखिए ये देख रहे हैं आप लोग, और इसका कलर हल्का रेड होता है, देखिए आप लोग दिखता होगा हल्का रेड होता है। तो इसमें ट्रांसमिशन ऑयल बराबर है, ये लो हाई लिखा रहता है इसके ऊपर। तो यहाँ से आदमी चेक कर लेता है इसका गियर गियर ऑयल कि कितना है कितना नहीं है। कई जगह ट्रांसमिशन ऑयल बोलते हैं कि ट्रांसमिशन ऑयल चेक कर लो, तो ये इसी को चेक करना यानी गियर ऑयल, ठीक है दोस्तों। और इसका जो ब्रेक ब्रेक है ये, तो इसका ब्रेक ऑयल भी पड़ता है, वो इसके लिए मुझे पैनल खोलना पड़ेगा, मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं होता है दोस्तों, वरना मैं खोल के दिखाता। इसको खोलने पर ना, इसको जब खोलेंगे तो यहीं पे ऊपर एक छोटा सा डब्बी होगा, उसमें ब्रेक ऑयल पड़ता है, ठीक है। तो अभी दोस्तों मैं बता दे रहा हूँ आप सभी को, ये बात हमारा जो है कि आप लोग कहीं किसी कॉपी पे कहीं पे लिख लीजिएगा, ठीक है ना, जो मैं बताने जा रहा हूँ आपको अभी कि कितने प्रकार का ऑयल लगता है, क्या क्या नाम है। दोस्तों आप लोग हमारी बातें ध्यान से समझिएगा, ठीक है ना, और कहीं बुक पे लिख भी लीजिएगा, इसलिए कि मैं नहीं चाहता हूँ कोई बंदा जाके कहीं इंटरव्यू दे और फेल हो जाए। तो <clears throat> दोस्तों अगर मैं आप लोग इतना टाइम दे रहा हूँ और आप लोग मेरे वीडियो पे इतना टाइम दे रहे हैं, तो आप लोगों को कुछ सीखना ज़रूरी है, ठीक है। दोस्तों इसमें चार किस्म के ऑयल पड़ते हैं, कोई भी forklift हो चार किस्म का ऑयल पड़ता है, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, चार किस्म का ऑयल पड़ता है। पहला इंजन ऑयल, दूसरा हाइड्रोलिक ऑयल, तीसरा गियर ऑयल यानी ट्रांसमिशन, उसको ट्रांसमिशन ऑयल भी बोला जाता है गियर ऑयल को। तो तीसरा गियर ऑयल और चौथा ब्रेक ऑयल, ठीक है। तो पहले हम बता दें इंजन ऑयल के बारे में। तो इंजन ऑयल का जो नंबर होता है वो होता है फोर्टी डब्लू फिफ्टी, ठीक है, ये उसका नंबर होता है, ठीक। दूसरा और भी अगर कहीं आगे आदमी जैसे गर्मी के महीने में कुछ और डालता है, ठंडी में कुछ और डालता है, ठीक है ना, ये सब आप जब आएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। अब बात कर लेते हैं हाइड्रोलिक ऑयल के बारे में। तो सिक्सटी एट नंबर का ऑयल पड़ता है इसमें, हाइड्रोलिक ऑयल सिक्सटी एट number का पड़ता है। अब हम बात कर लेते हैं ट्रांसमिशन ऑयल यानी गियर ऑयल के बारे में। तो गियर ऑयल पे कोई नंबर नहीं होता है, ठीक है। वो आपको पैसे के हिसाब से मालूम चल जाता है कि कौन कितना बढ़िया ऑयल है, ठीक है। उस पर लिखा होता है, हाई परफॉर्मेंस लिखा होता है उसके ऊपर। वो वाला और बहुत सारी कंपनियां हैं मार्केट में जो अपना प्रोडक्ट बेच रहा है अच्छे अच्छे करके, ठीक है, आप वो डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब चौथे नंबर पर बात कर लेते हैं ब्रेक ऑयल का। उसमें पड़ता है 200 ग्राम ऑयल, ठीक है ना, और ज़्यादा किसी में 100 ग्राम पड़ता है, किसी में 200 ग्राम पड़ता है। वो forklift का कैपेसिटी के हिसाब से बात जो है कि है, वो forklift के कैपेसिटी के हिसाब से वो डाला जाता है। कोई बड़ा forklift है, कोई छोटा, तो हम छोटे की बात करें तो छोटा ही बात करेंगे। इसमें कहीं 100 ग्राम लगता है, किसी में डेढ़ सौ, डेढ़ सौ, किसी में 200 ग्राम, लेकिन इसमें लगता है 200 ग्राम, ठीक है दोस्तों। इस बात को, हमारे बातों को याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं। और हमारे वीडियो में यहाँ तक बने रहने के लिए thank you so much. फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।